मेरा नाम है शोयब और आप देख रहे हैं Maximum Electronics अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर लिए और मोर इलेक्ट्रोनिक्स वीडियो देखने के लिए और जैसा कि आज हमारे पास एक सेमसंग का हेटफोन है इस सेमसंग के हेटफोन में प्रॉब्लम यह है कि यह देखिए यह सामने का जो प्लग होता है जो 3.5 mm की जैक है वो कट गई है तो इसे कैसे रिपेर किया जाया कैसे इसको सॉलुशन निकाला जाए तो इसके उपर हम आज इस वीडियो को बना रहे हैं देखिए सारे वाइस तो टूट गए है कोई दिक्कत नहीं है हमें करना यह है किसे पहले रिमूब कर लिते हैं यह हमने रिमूब कर लिया ठीक है और उसके वादा इसके जो कैप है इसको हमने क हमें चार पॉइंट नजर आ रहे है तो हम 14 पॉइंट को कैसे सौइट करना है यह देखते हैं अब इसमें कलर की हिजात से देखा जाए तो इसमें कों सा वार क्या है यह मैं बता रहा हुति यह जब ब्राउंड है यह पे जो जो यह ग्रीन और यह blue अगर जूम करके बताओं तो यह देखिए यहां पर यह ग्रीन कलर है और यह ब्लू कलर है यह हमारे हैटफोन के लेफ्ट और राइट है और यह जो हमारे माइक का पॉजिटिव तो सबसे पहले क्या करते हैं इसको सोल्डरिंग के लायक बना लें तो क्या करा जाएं पेस्ट पर ले लेते हैं यह पेस्ट हमने यह ले लिए अब हम अपने सोल्डरिंग आरेंट के यूज़ करते हैं मैं me भती कि वार था आ हुरा हम तो कि इसका पॉपर की जो वायर होती है उसमें यह जब कलर जो दीख रहाना है यह कहते हैं कोटी को एसको हमने क्या पर ले रिमूव करना है या सिंप्ली कह जैसे जला लिते हैं है यह हम ज़़ा रहें इसको कि इसको जला लिये हैं अब मैं आपको बता रहा हूं कि इसमें कौन सा वायर कौन सा टर्मिनल क्या काम करते हैं तो यहां पर पास दिखाऊं यह देखिए तो यहां पर जो यह वाला जो टर्मिनल है यह लोटि इस पीकर का वायर है इस पीकर का पॉजिटिव यह भी कब पॉजिटीव यह बीश का ग्राउंड और यह जो आपका माइक का पॉजिटीव है तो बस वैसे यह चुल तो यहां सी अक्सक थल करते हैं पिर सहमने क्लिये लेया है पेस्ट तो यह हमने पेस्ट ले लिए हैं और हमने यह जो दूसरे साइट के स्पीकर कर टर्मिनल हैं से सोल्डरिंग करना है तो यह देखिए ग्रीन वाला वायर इसे मैं सोल्डरिंग कर रहा हूं यह सेकंड नंबर की टर्मिनल से है कर दो पर उसके बाद हमने करना है यह तीसरे नंबर जो कि बताया था में ग्रांड है यह तीसरे नंबर यह देखिए यह भी हो गया अब यह चौता नंबर जो है हमारे माइक के पाजिटिए यह देखिए यह पूरा हमने सोटिंग कर लिया है अच्छे तरी कैसे टाइम कि चेक और हेड़ोन इस वर्किंग और नाट तो उससे पहले हम एक और काम कर लेके हैं अब से पहले एक इंपॉर्टेंट काम यह करना है कि जो हमारा वायर हमें कनेक्ट किया है वायर एक्षुली काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं यह तर्मिनल ग्राउंड के साथ में वीप शो करना चाहिए तर्ड जो है इस वीप कर रहे हैं मतलब हमारा राइट का स्पीकर सही है और जो माइक चेक करना है तो माइक के लिए आपको वायर ही चेक करना हो होती है वोड कूब अब बात करते हैं इसके चेकिंग की अट्स टाइम टू चेक आउर है जैसा कि आपको सुनाना चाहूंगा यह देखे तो पहले मैं मैं यह राइट ले लिया यह माइक को मैंने लगा दिया है यह जो सेकंड लेफ्ट वाला है जैसे भी मैं देखिए यह काम कर रहे है तो यह हमने जो भी कनेट किया काफी अच्छा हलो देखिए यहां पर वेव बन रहे है हलो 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 तो यह देखिए यह वाइप हमा झाल झाल